हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने गौरव मिगलानी। हमारा चैप्टर कंटिन्यू चल रहा है cash flow statement. इस चैप्टर का ये वीडियो नंबर 16 है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस वीडियो में जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं, इससे पहले आप पीछे वाली वीडियोस को जरूर देख लीजिए, स्पेशली वीडियो नंबर 7, वीडियो नंबर 8, जिसमें हमने ये डिस्कस किया था कि कौन सी ऑपरेटिंग एक्टिविटी होती है, कौन सी इन्वेस्टिंग होती है, कौन सी financing activities होती हैं। देन हमने वीडियो नंबर 11 में cash flow statement का कंप्लीट format भी डिस्कस किया है। तो आइए अब हम इस वीडियो में ये देखेंगे कि ये जो ट्रांजैक्शंस हैं ये कौन सी एक्टिविटी के अंडर में आती हैं, वो Operating activities के में है या फाइनेंसिंग है या investing activities है। तो आइए सबसे पहले अब हम फर्स्ट ट्रांजैक्शन को देखते हैं, that is cash sales. Cash sales का क्या मतलब है? मतलब हम जिस प्रोडक्ट में बिजनेस कर रहे हैं उस प्रोडक्ट को हमने कैश सेल किया है, और ये हम पीछे वाली वीडियोस में ऑलरेडी देख चुके हैं। जिस प्रोडक्ट को लेकर हम सेल या परचेज करते हैं वो सारी एक्टिविटीज हम कहां लिखते हैं, Operating activities में लिखते हैं। तो जनरली सी बात है, जो फर्स्ट ट्रांजैक्शन का आंसर होगा वो क्या होगा कि कैश सेल्स कहां लिखेंगे हम, Operating activities के हेड में लिखने वाले हैं। क्योंकि ये जो टॉपिक मैं आपको समझाने जा रहा हूं ये इस वीडियो से लेकर नेक्स्ट 4-5 वीडियोस अगर आप अच्छे से ध्यान से देख लेते हैं तो cash flow statement बनाना आपके लिए और भी ज्यादा इजी हो जाएगा। उस वक्त आप ये चुटकियों में सोल्व कर पाओगे कि कौन सी ट्रांजैक्शन आपको कहां लिखनी है। तो डेफिनेटली बात है, जिस प्रोडक्ट के अंदर हम बिजनेस कर रहे हैं उस प्रोडक्ट को अगर मैंने सेल किया है तो डेफिनेटली मैं उसको कहां लिखूंगा, Operating activities में लिखने वाला हूं। सेकंड देखिए, cash received from trade receivables. Trade receivables कह सकते हैं, डेटर्स कह सकते हैं। अब डेटर्स का रिलेशन हमारे साथ किस लिए होता है, प्रोडक्ट को लेकर। मैंने अपना प्रोडक्ट उसको सेल किया होगा जिसकी वजह से डेटर्स क्रिएट हुए होंगे या ट्रेड रिसीवेबल क्रिएट हुए होंगे। तो डेटर्स या ट्रेड रिसीवेबल से मुझे पैसा मिलता है, तो इसका मतलब है कि ये भी हमको कहां लिखना है, Operating activities में ही लिखना होता है। ये बातें जो सेकंड पॉइंट है, ये बात मैंने आपको पीछे वाली वीडियो में भी समझाई है, वीडियो नंबर 15 में। ये सारी प्लेलिस्ट, cash flow statement की प्लेलिस्ट मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं। अब हम चलते हैं थर्ड ट्रांजैक्शन की ओर। बिल्डिंग या फिक्स्ड एसेट्स मैंने क्या की है, परचेज की है। अब मान लीजिए ये बिल्डिंग या फिक्स्ड एसेट्स मैंने परचेज की है मेरे प्रोडक्ट की वजह से, मेरे प्रोडक्ट को सेल करने के लिए।
पर बिल्डिंग को परचेज करने का पर्पस या फिक्स्ड एसेट्स को परचेज करने का पर्पस, क्या मैं इसको बहुत जल्दी सेल करने वाला हूं? नहीं। ये बिल्डिंग या ये फिक्स्ड एसेट्स मैंने लॉन्ग टर्म के लिए यूज की है, लॉन्ग टर्म के लिए परचेज की है, लॉन्ग टर्म के लिए मैं इसको यूज करने वाला हूं। तो डेफिनेटली मैंने क्या किया है, फिक्स्ड एसेट्स के अंदर इन्वेस्टमेंट किया है। तो ये जो हमारा टॉपिक है ये कौन सी एक्टिविटीज में आने वाला है, investing activities में आने वाला है। ध्यान से समझिए, मान लीजिए मैं जिस प्रोडक्ट में बिजनेस कर रहा हूं वो है मोबाइल्स। तो मोबाइल्स की जितनी भी एक्टिविटीज हैं, मोबाइल्स को परचेज करना, मोबाइल्स को सेल करना, मोबाइल को लेकर डेटर्स क्रिएट हुए, मोबाइल्स को लेकर क्रेडिटर्स क्रिएट हुए, तो मोबाइल्स के प्रोडक्ट की वजह से जो एक्टिविटीज मैं रेगुलर कर रहा हूं वो कहां पे आएंगी, Operating activities में आएंगी, क्योंकि मोबाइल का मेरा रियलिटी में बिजनेस है। पर क्या बिल्डिंग परचेज करना, क्या फिक्स्ड एसेट्स परचेज करना मेरा बिजनेस है? नहीं। तो मैंने क्या किया है, बिल्डिंग में या फिक्स्ड इन्वेस्ट, फिक्स्ड एसेट्स के अंदर पैसा इन्वेस्ट किया है और वो पैसा मेरा काफी लंबे समय तक मेरा काम आने वाला है। तो फिक्स्ड एसेट्स के अंदर जब आप पैसा लगाते हो, बिल्डिंग में पैसा लगाते हो, डेफिनेटली वो हम कहां लिखते हैं, investing activities में ही लिखते हैं। नेक्स्ट देखिए, शेयर्स या डिबेंचर्स इशू किए हैं हमने। अब सोच कर देखो, बिजनेस हमारा मोबाइल का, पर हमने क्या इशू कर दिए, शेयर्स या डिबेंचर्स। क्या शेयर्स या डिबेंचर्स इशू करना मेरा बिजनेस था? नहीं। मैंने शेयर्स और डिबेंचर्स इशू क्यों किए होंगे? ताकि मुझे पैसे की जरूरत है। शेयर्स या डिबेंचर्स के थ्रू मैंने पैसे का अरेंजमेंट किया है, तो ये financing activities हो गई। नेक्स्ट देखिए, मशीनरी या फिक्स्ड एसेट्स को मैंने क्या किया है, सेल किया है। ध्यान से देखिए, जब मैंने फिक्स्ड एसेट्स को या बिल्डिंग को परचेज किया था तो कहां पे आया था, investing activities. तो investing activities के अंदर ही आएगा ये आइटम भी, क्योंकि मैंने अपनी इन्वेस्टमेंट को क्या कर दिया है, सेल कर दिया है। मैंने जो इन्वेस्टमेंट की हुई थी मशीनरी के अंदर, फिक्स्ड एसेट्स के अंदर, उसको मैंने सेल कर दिया। तो सिंपल सी बात है, ये investing activities ही बन जाती है। नेक्स्ट देखिए, equity shares buyback, buyback of equity shares मैं कह सकता हूं। यहां पर देखिए, आपने शेयर्स या डिबेंचर्स इशू किए थे, कहां पे लिखा था आपने, financing activities में। अब आपने अपने ही शेयर्स को वापस खरीद लिया है, तो डेफिनेटली ये आइटम भी हमारी कहां पे आने वाली है, financing activities में ही आने वाली है। नेक्स्ट देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट पॉइंट, डिविडेंड या इंटरेस्ट पेड। अगर आपको सिर्फ इतना सा लिखा हुआ मिल जाए डिविडेंड या इंटरेस्ट पेड, तो आपको डेफिनेटली ये आइटम कहां लिखनी है, financing activities में लिखनी है।
पर अगर आपको ये कंप्लीट लाइन मिल जाए, डिविडेंड या interest paid by finance company, एक कंपनी ऐसी जिसका काम ही फाइनेंस का है, अब उस कंपनी ने अगर इंटरेस्ट या डिविडेंड पे किया है तो मुझे कहां लिखना होगा? मुझे लिखना होगा वो Operating activities के अंडर में, क्योंकि फाइनेंस कंपनी का काम क्या होता है? फाइनेंस के लेन देन करना। अब ये कंपनी अपनी रेगुलर एक्टिविटीज किसमें करती होगी? फाइनेंस में करती होगी। तो फाइनेंस कंपनी अगर इंटरेस्ट या डिविडेंड पे करती है तो हम उसको कौन सी एक्टिविटी मानेंगे? ऑपरेटिंग एक्टिविटी मानने वाले हैं। पर एक नॉर्मल कंपनी जो फाइनेंस कंपनी नहीं है, अगर वो कंपनी इंटरेस्ट या डिविडेंड पे करती है तो हम उस कंपनी की इस एक्टिविटी को क्या मानेंगे? फाइनेंस की एक्टिविटी मानेंगे। मतलब अगर फाइनेंस कंपनी ये इंटरेस्ट या डिविडेंड पे करती है तो उसके लिए तो नॉर्मल सी बात हो गई, तो उसको हम क्या कहेंगे? ये Operating activities में। पर एक ऐसी कंपनी जिसका काम डिविडेंड या इंटरेस्ट पे करने का नहीं था, अगर वो कंपनी अगर अब इंटरेस्ट या डिविडेंड पे करती है, मतलब वो कंपनी नॉन फाइनेंस कंपनी है, वो फाइनेंस का काम नहीं करती रियलिटी में, तो वो कंपनी अगर इंटरेस्ट या डिविडेंड पे करती है तो उसको हम क्या बोलेंगे? उसकी ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी है। ध्यान से देखिए, नॉन फाइनेंस कंपनी का एग्जांपल क्या दे रहा हूं। नॉन फाइनेंस कंपनी मान लो मोबाइल, मैं मोबाइल का काम कर रहा हूं, मोबाइल का काम करते करते मुझे पैसे की जरूरत थी, वो पैसा मैंने उधार लिया, तो मैंने उस पैसे के ऊपर इंटरेस्ट पे किया, तो मेरी कंपनी कौन सी कहलाएगी? Non financing company. तो नॉन फाइनेंसिंग कंपनी अगर इंटरेस्ट या डिविडेंड पे करती है तो वो कौन सी एक्टिविटीज के हेड में आता है? financing activities के हेड में आता है। ये बातें मैंने आपको पीछे वाली वीडियोस में बहुत अच्छे से बताया है, तो पीछे वाली वीडियोस के लिंक, कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मैंने आपको दिया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चाहें तो देख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, डिविडेंड या इंटरेस्ट रिसीव्ड सिर्फ इतना सा लिखा हुआ है। अगर ये आइटम आपको क्वेश्चन में कहीं पे मिल जाती है तो डेफिनेटली आपको ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में दिखानी है, इन्वेस्टिंग, क्योंकि जब हम कहीं पर पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो वो कंपनी हमको क्या पे करती है? इंटरेस्ट या डिविडेंड पे करती है, तो that's related to investing activities. Ninth देखिए, कैश परचेजेस, मैंने क्या किया है? कैश में परचेज किया है। मोबाइल मान लो मैंने परचेज किया, मेरा प्रोडक्ट है, जिस प्रोडक्ट के अंदर मैं बिजनेस कर रहा हूं, तो ये सारी एक्टिविटीज कहां पे आती हैं? Operating activities में। यहां देखिए, cash sale operating activities, cash purchase operating activities. Next देखिए, cash paid to trade payables, मैंने ट्रेड पेबल्स को पेमेंट की है। सिंपल सी बात है, ये भी हमको कहां पे आएगा? Operating activities में आएगा, क्योंकि ट्रेड रिसीवेबल से जब पैसा आ रहा था तो हमने कहां पे लिखा उसको? Operating activities में। तो अगर अब हमको हमारे क्रेडिटर्स को या ट्रेड पेबल्स को या बिल्स पेबल को पेमेंट करनी है तो वो भी कहां पे आएगा, Operating activities में ही आने वाला है। तो आपको अभी क्या करना है, इस वीडियो से लेकर नेक्स्ट फोर फाइव वीडियोस बहुत ध्यान से देखनी है, ताकि cash flow statement के जब आप फुल फ्लैश क्वेश्चंस करेंगे तो क्वेश्चंस आपके बहुत जल्दी सॉल्व होने वाले हैं। तो मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में cash flow statement की कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक भी दिया हुआ है, आप वो भी देखिए ताकि आपके टॉपिक्स और भी स्ट्रांग हो जाएंगे। तो यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।